हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि मैं ले आई हूँ एक बहुत ही यूज़फुल वीडियो, बहुत अच्छी वीडियो, और स्पेशली ये किचन के लिए है। किचन के लिए मैं एक ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ और जो कि आपके किचन में देखने में भी बहुत ही सुंदर लगेगी और बहुत ही यूज़फुल चीज़ है आपके लिए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ मैंने ले ली है कोल्ड ड्रिंक की खाली बोतल, इसका ये हम लोग you Reuse करेंगे। तो ये दो लीटर की बॉटल है, अगर आपके पास एक लीटर की बॉटल है तो भी कोई बात नहीं। तो जनरली होता क्या है, पॉलीथीन के बैग जो होते हैं हमारे घर में वो इधर उधर पड़े रहते हैं। वैसे तो आप सभी लोग जानते हैं कि खाली पॉलीथीन का यूज़ हम लोगों को नहीं करना चाहिए, लेकिन ना चाहते हुए भी हम लोग कहीं ना कहीं पॉलीथीन का यूज़ करते ही हैं। तो इन पॉलीथीन को हम लोग एक जगह ऑर्गेनाइज़ करेंगे। और होता क्या है कि इस पॉलीथीन के बैग जो होते हैं इधर उधर पड़े रहते हैं और वो गंदे भी हो जाते हैं और ढूँढने पर मिलता भी नहीं है। तो इन सारी पॉलीथीन को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मैंने सोचा कि क्यों ना एक जगह इनको ऑर्गेनाइज़ किया जाए। तो मैंने एक बॉटल ले लिया है और इसी का ही मैं ऑर्गेनाइज़र बनाऊंगी। तो यहाँ ये दो लीटर की बॉटल है, तो इसका आगे का भी पार्ट काट के अलग कर देंगे और पीछे का भी पार्ट काट के अल, अलग नहीं करना है। पीछे का पार्ट वो थोड़ा सा जुड़ा रहेगा, केवल आगे का पार्ट अलग करना है। तो बस देखते जाइए आप लोग वीडियो। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आगे के पार्ट को पूरी तरीके से अलग कर दिया है और पीछे का भी पार्ट मैंने काट लिया है, लेकिन थोड़ा सा जुड़ा हुआ है ताकि हमारा जो पॉलीथीन बैग है वो इसी में डालेंगे और वो ऊपर से सेफ रहे, क्योंकि उसमें धूल मिट्टी ना पड़े। तो अपने जो बॉटल को पेंट करने के लिए ये मैंने ले लिया है एक्रेलिक कलर, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी सूख जाता है। आप अपने मनपसंद का कलर ले सकते हैं। मैंने ले लिया है वाइट कलर। तो अब हम अपने बॉटल को जो है पेंट करें। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग अपने बॉटल पर करेंगे फर्स्ट कोट। जब एक कोट सूख जाएगा तब उसके बाद दोबारा हम अपने बॉटल पर पेंट करेंगे ताकि अच्छे से कलर जो है निखर कर आए। और बहुत ही सस्ती पेंट होती है, बीस रुपए की बॉटल मिलती है ये एक्रेलिक कलर की। तो बस मैंने वहीं ले लिया है और जल्दी से सूख भी जाता है, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। कोई भी छोटी मोटी चीज़ कलर करनी हो तो मैं एक्रेलिक कलर का ही यूज़ करती हूँ। तो बस ऐसे रफली फर्स्ट कोट को ऐसे रफली ही कर देना है, कोई बहुत ज़्यादा इसमें फिनिशिंग नहीं लानी है। और इसको धूप में रख दूँगी क्योंकि धूप में ही मैं बैठ के कर रही हूँ और ये बहुत ही जल्दी सूख जाएगा। तो ऐसे रफली करना है और जब ये सूख जाएगा तब हम उसको डबल कोट करेंगे थोड़ा सा अच्छे से। और ये देखिए ये मेरा लगभग हो गया है, थोड़ा सा इधर उधर बचा है, उसको भी मैं कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पे कर रही हूँ डबल कोट। अगर आप इसके ऊपर चाहें तो कोई दूसरा कलर भी यूज़ कर सकते हैं, और तो मैं डबल कोट वाइट ही, ही कर रही हूँ। बस इसको अच्छे से कर लेंगे।
सो मैंने यहाँ पे डबल कोट भी कर लिया है और ये पूरी तरीके से सूख भी गया है। मुश्किल से दो तीन मिनट लगे हैं सूखने में। सो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बना रही हूँ थोड़ा सा डिज़ाइन इस पर एक कलर था ऑरेंज कलर का मेरे पास, तो मैंने सोचा थोड़ा सा डिज़ाइन बना लूँ। अगर आप नहीं बनाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, आप इस पर आजकल तो बहुत ही कलरफुल स्टिकर वगैरह मिलते हैं, आप इस पर स्टिकर वगैरह चिपका सकते हैं। तो बस मैं थोड़ा सा यहाँ पे पेंट कर रही हूँ, एक लीफ का डिज़ाइन दे रही हूँ। ये भी एक्रेलिक कलर है, ऑरेंज कलर का। सो फ्रेंड्स, जो बॉटल के पीछे का पार्ट था उसको मैंने ऑरेंज कलर से कर लिया है ताकि थोड़ा सा डिफरेंट लगे, सुंदर लगे। अब ये बॉटल मेरा जो है वो अच्छे से पेंट हो गया है और ये वाकई बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब इसमें थोड़ा सा काम और बचा है, उसको मैं दिखाती हूँ इसमें मैं क्या कर रही हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे ले लिया है कलरफुल स्टिकर और इससे मैं बॉटल को थोड़ा सा सजाऊंगी। आप अपने मनपसंद से कोई भी शेप का स्टिकर ले सकते हैं, उससे आप सजा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपने बॉटल में चिपका दिया है ये स्टिकर। आप अपने मनपसंद के अकॉर्डिंग कैसे भी चिपका सकते हैं, किसी भी शेप का चिपका सकते हैं और ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। सो फ्रेंड्स, मैंने बॉटल के दोनों साइड में कर दिया है छेद। अब इसमें मैं एक वूल की डोरी बनाऊंगी और दोनों साइड में बांध दूंगी और किसी हुक में जो मैं इसको लटका दूंगी और वो अच्छे से लटका रहेगा। सो फ्रेंड, बॉटल के दोनों साइड में इस तरीके से एक ऊन की डोरी बनाकर मैंने एक हुक में लटका दिया है। और आपको जो ये पेंटिंग दिख रही थी ये एक सूप में बनी हुई है, जो हम लोग चावल या गेहूं साफ़ करते हैं, जो गांव में सूप चलता है, उसको मैंने पेंट किया था। तो बहुत ही सुंदर लग रहा है यहाँ पर ये। सो फ्रेंड्स, इसमें मैंने पॉलीथीन एक एक करके डाल दी है और इसको हम लोग जब भी यूज़ करना होगा, जब भी पॉलीथीन निकालनी होगी तो ऐसे नीचे से एक एक करके निकालते जाएंगे हम लोग और फिर ऊपर से हम लोगों को जो भी पॉलीथीन जो है वो डालना होगा तो ऊपर से हम लोग डाल देंगे और इस तरीके से हम लोग नीचे से निकालते जाएंगे। इस तरीके से हमारा पॉलीथीन भी सेफ रहेगा।
सो फ्रेंड्स, Asha करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर ज़रा सा भी अच्छा लगा है, ज़रा सा भी यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye, take care, thank you friends.